दिल्ली और उत्तर प्रदेश के गाजीपुर बॉर्डर से लगातार Kisan andolan पर महाकवरेज जारी है। इसी बीच किसानों से मिलने पहुंचे जमीयत उलेमाए हिंद के सेक्रेटरी मोहम्मद हकीमुद्दीन कासमी। उनसे बात की हमारे संवाददाता कावेन चौहान ने। क्या कुछ कहा उन्होंने, आइए देखते हैं।
किस तरह से आप बात करेंगे किसानों से?
हम आए नहीं बल्कि लगातार आ रहे हैं। अभी मुस्तकिल आना जाना जारी है। आज एम्बुलेंस लेके आए हैं, डॉक्टर हैं, ताकि मेडिकल जो इस वक्त ज़रूरत हो वो पूरा किया जाए। ये Maulana Mahmood madani साहब की तरफ से हम लोग हाजिर हुए हैं। पूरी टीम है खिदमत करने वाली, स्काउट के बच्चे हैं और डॉक्टर्स हैं, एम्बुलेंस है यहाँ भी, और अगर यहाँ के बाहर भी कोई ज़रूरत पड़ेगी तो उस खिदमत को अंजाम देंगे।
सरकार लगातार बात कर रही है किसान नेताओं से, लेकिन बात अभी तक बन नहीं पाई है। इस पर आप सरकार की क्या मंशा गलत है या सरकार चाहती नहीं है या सरकार इन बातों को समझ नहीं पा रही है किसानों की, आप क्या समझते हैं?
अगर उनका मंशा सही होता तो इतना लंबा खिंचता ही नहीं। जो जिस तरह से इस सर्दी में बूढ़े बुज़ुर्ग जवान औरतें बच्चे इस वक्त बिलख रहे हैं, तो उनके दुख को दर्द को समझना चाहिए था। लेकिन मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ये लोग यहाँ जो जमा है, छोटे बड़े सब, ये जो पूरी टीम यहाँ मौजूद है, ये ये इस बात की गवाही दे रहे हैं कि ये इंशाअल्लाह अपना हक लेके जाएंगे, इनको कोई वापस करने वाला नहीं है। तो गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट से मेरी अभी भी गुजारिश है और सब लोग कि इनके जो मुतालबात हैं उसको पूरा किया जाए।
महमूद मदनी साहब ने क्या मैसेज भेजा है किसानों के लिए?
खिदमत, किसानों की खिदमत और इनके जो मुतालबात हैं उसको पूरा किया जाए।
प्रदर्शन लगातार 10 दिनों से जारी है। किसानों का कहना है कि जब तक न्यूनतम समर्थन मूल्य और उससे संबंधित कानूनों को, कृषि कानूनों को वापस नहीं लिया जाएगा, वो यहाँ से वापस नहीं जाएंगे। लेकिन समस्या ये है कि दूसरी तरफ सरकार ये कह रही है कि इन कानूनों में सर, किसानों का हित छिपा हुआ है। इसमें क्या समस्या है? किसान समझ नहीं पा रहे हैं या सरकार समझा नहीं पा रही है? क्या है समस्या?
अगर हित इसमें छिपा होता तो किसान इतना एहतजाज क्यों करता, फिर आप इनसे बात क्यों करते? लगातार अभी नौ तारीख रखी गई है, मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह कुछ ना कुछ रास्ता निकलेगा। और इस कोशिश, बहरहाल कोशिश तो आदमी की नाकाम नहीं होती, कोशिश में कामयाबी है और ये हजरात कामयाबी लेकर के जाएंगे। हम सब उनके साथ हैं, दुख दर्द में जिस तरह के भी हालात और मसाइल होंगे उसमें खड़े हुए हैं।
ये सर, क्योंकि आप बॉर्डर पे आए हुए हैं और आप बाहर से आए हैं, सड़कें आपने देखी होंगी, जाम लगा हुआ है काफ़ी। जो दिल्ली के लोग हैं और नोएडा गाज़ियाबाद के लोग हैं उनको भी तमाम तरीके की परेशानी आ रही है। इसके लिए आप किसको जिम्मेदार मानते हैं?
तो हुकूमत जिम्मेदार है इसकी, हुकूमत को इसे हल करना चाहिए ताकि अपने घरों को जाएं और वो उनकी तकलीफ़ें ख़त्म हों।
सरकार कह रही है कि बुराड़ी पर आकर आप सभी लोग एक साथ आ जाएं, वहां पर आपसे बात की जाएगी शांति से, आप बॉर्डर्स को छोड़ दीजिए।
वो तो बातचीत में उन लोगों ने बात कर ली है, जो लगातार पांच राउंड की गुफ्तगू हुई है उसमें उन्होंने सारी बातें कर ली हैं। अब तो बात शुरू हो गई है ना, अब तो वो किस्सा ख़त्म हो गया कि यहाँ आएंगे तब शुरू होगा, नहीं आएंगे तो नहीं होगा, उससे तो आगे जा चुके हैं।
क्योंकि सरकार के तमाम नेताओं की जो बयान है वो हेडलाइंस का रूप ले रहे हैं। हेडलाइंस में ये दिखाया जा रहा है कि सरकार कह रही है कि हम बातचीत के लिए तैयार हैं, हम लगातार बात कर रहे हैं, एमएसपी से छेड़छाड़ नहीं की जा रही है, लेकिन किसान जो है वो सड़कों पर कुछ और ही कह रहा है। ये दोनों के बीच में कम्युनिकेशन गैप क्यों है और बात जो हो रही है वो सफल क्यों नहीं हो पा रही है?
देखिए, जो तीन मुतालबात हैं जो कल भी रखे गए थे, पहले भी रखे गए हैं, गवर्नमेंट को उसे मान लेना चाहिए ताकि हमारे इस मुल्क की जो परेशानियां हैं किसानों की, वो समस्या हल हो। और किसान बुनियाद है हमारी इस धरती की।
सोशल मीडिया पर इस तरह की बात हो रही है कि शाहीन बाग का जो आंदोलन है वो भी इस तरीके से महीनों तक चलता रहा, सरकार और उनके बीच में बात नहीं बन पाई। क्या यहाँ भी वही स्थिति बन सकती है?
देखिए, इसको उससे न जोड़ा जाए, वो एक अलग चीज़ है, एक अलग चीज़ है, उससे आप जोड़ जोड़ नहीं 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 सर, वो एक अलग इशू था, इस वक्त हम दूसरे इशू पे खड़े हैं, तो मिलाइए नहीं इसे, दोनों को मिक्स मत करिए, उसको वहाँ लड़ने दीजिए, इसको यहाँ लड़िए।
नहीं, वो भी सरकार के कानून के खिलाफ।
इनके मसले को इस अंदाज से हल कीजिए, उसको वहाँ हल कीजिए, दोनों को मिक्स कर देंगे तो काम ख़राब हो जाएगा। इसे मिला के मिलाना नहीं, इस, इस मसले को हल करना है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे सवालों का जवाब देने के लिए, धन्यवाद सर।
देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए बने रहिए Newz world India के साथ।